नमस्कार दोस्तों, अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे LED bulb की सप्लाई के बारे में। यदि हमारी बल्ब की supply SMPS power supply ख़राब हो जाती है और हमें इसे bypass करना है तो हम इसको कैसे bypass करें। ये देखिए, ये हमारे तीन कंपोनेंट है। हमें तीन कंपोनेंट की ही इसमें ज़रूरत होती है। बाकी जो हमारी SMPS power supply है उसमें से हम इसका ब्रिज यूज कर लेते हैं। हमें इसमें थोड़ी सी कटिंग करनी होती है और ये हमें तीन कंपोनेंट लगाने होते हैं। ये देखिए, हम इसको यहाँ से रिमूव कर लेते हैं, इसकी SMPS power supply हम निकाल लेते हैं और ये हमारी जो एलईडी की स्ट्रिप है इसको भी अलग कर लेते हैं। हम इसको दोनों कंडीशन में आपको चला के दिखाएंगे। हम ऐसे SMPS power supply पर भी इसको चला के दिखाएंगे और ये कैपेसिटर वाली, एक कैपेसिटर और एक रेजिस्टेंस के थ्रू जो हम वोल्टेज ड्रॉप करते हैं इससे भी हम आपको चला के दिखाएंगे। ये दोनों कंडीशन में बहुत अच्छी चलती है। ये हम मेरा पाँच रुपये का सिस्टम है, हम इसको पाँच रुपये में ठीक कर सकते हैं। बाकी और एसएमपीएस थोड़ी सी महंगी पड़ेगी। एस एम ये देखिए, ये हम इसकी SMPS power supply निकाल लेते हैं। ये जो हमारी इसका होल्डर है, यहाँ से हम सोल्डर करके इसको बाहर निकाल देते हैं। ये एक इसमें रेजिस्टेंस लगी हुई है, एक वायर लगा हुआ है, रेजिस्टेंस एक फ्यूज का काम करती है। ये देख लीजिए, ये इसकी जो इधर आईसी है, एसएमपीएस की ये जो आईसी है, ये बिल्कुल हमारी डैमेज हो गई है। तो हम इसको कैसे यूज करेंगे, आईसी तो ये नहीं लगेगी, तो हम इसको bypass कैसे करेंगे, इसी के बारे में आज हम आपको बताते हैं। ये देखिए, जहाँ मेरे स्क्रू ड्राइवर है, ये मेरी एक ब्रिज रेक्टिफायर है, ये हमारा एक ब्रिज रेक्टिफायर है। इसमें ये इनपुट लगी हुई है, एक रेजिस्टेंस है और एक ये सफ़ेद वायर लगा हुआ है। ये डायरेक्ट एकदम सीधा ब्रिज पर लगा हुआ है। तो इससे पहले चलो हम ये बता दें, ये हमारा एक कैपेसिटर है 155 जे और 400 वोल्ट का। हम इसके पैरेलल में एक ये रेजिस्टेंस लगाते हैं। रेजिस्टेंस ये डिस्चार्जिंग के लिए लगाते हैं, जिससे हमारे करंट ना लगे और ये एकदम डिस्चार्ज हो जाए। इसके बाद हम इसको सोल्डर कर लेते हैं। सोल्डर करने के बाद ये जो हमारी SMPS power supply है, ये वाली, ये हम यहाँ से कटिंग करेंगे। पॉजिटिव वाला, पॉजिटिव पे हम ये लगा देंगे कैपेसिटर 150 जे वाला और न्यूट्रल इसका हमारा यहाँ सीधा सीधा कॉमन आ जाएगा। कॉमन आता है ब्लैक वाले वायर पर, तो नेगेटिव को तो हमें नहीं काटना है, हम पॉजिटिव वाले वायर को ही इसमें काटते हैं। ये पूरी S M P S power supply से अलग कर देते हैं, जो हमारे कंपोनेंट लगे हुए हैं, आईसी लगी हुई है, तो हम इससे अलग कर देते हैं। पॉजिटिव पर हम ये कैपेसिटर जोड़ते हैं, ये हम कैपेसिटर जोड़ रहे हैं और सीधा हम ये रेड वायर पर, पॉजिटिव वायर पर जाएगा और ने-, नेगेटिव इसका कॉमन रहता है। ये हमारा, ये देखिए, ये ब्लैक वायर है, ये हमारा कॉमन है और ये रेड वाला हमारा पॉजिटिव है। तो ये हमने टोटल bypass कर दिया है। तो bypass आप इसे बिना एस एम पी एस के भी लगा सकते हैं। बस एक हमें ब्रिज लगाना है अलग से और एक हमें कैपेसिटर, एक रेजिस्टेंस इसके पैरेलल में, और हम इसको फिर ऐसे लगा सकते हैं। मैंने तो ऐसे इसमें जुगाड़ किया हुआ है कि ये हमें ब्रिज ना लगाना पड़े, तो ब्रिज मैंने एस एम पी एस का ही यूज कर लिया है। बाकी इसके ऊपर एक ये कैपेसिटर और रेजिस्टेंस लगा दी है, तब हम इसको यूज कर रहे हैं। हमें बस इसमें बहुत आसानी हो गई। बाकी आप इसको बिना एस एम पी एस के भी डायरेक्ट भी आप इसको लगा सकते हैं। ये देखिए हमने एल ई डी स्ट्रिप इसके ऊपर लगा दी है। अब देखिए हम इसको पावर सप्लाई दे देते हैं। यहाँ ये हमारी इनपुट है और ये रेजिस्टेंस एक फ्यूज का काम करती है। इधर हम इसमें यहाँ हम जहाँ हमारा रेजिस्टेंस है हम यहाँ इसको इनपुट दे देते हैं। इनपुट देने के बाद हमारी वोल्टेज फिक्स आएगी। यदि आपको वहाँ कम वोल्टेज लग रही है, जैसे मेरी एलईडी कम जल रही है, तो ये हम रेजिस्टेंस थोड़ा सा कम कर सकते हैं। ये मैंने अभी 330 के की रेजिस्टेंस लगाई है, हम इसको 200 के की, 150 के की रेजिस्टेंस लगा सकते हैं। ये देखिए कितना अच्छा जल रहा है। तो ये हमारे नाइट बल्ब का भी काम कर सकती है। ये हमें घर में जब तेज़ रोशनी करनी है तो रेजिस्टेंस चेंज करके हम इसकी ज़्यादा रोशनी कर सकते हैं। इस तरह से हम इसकी S M P S power supply bypass करके कैपेसिटर इसमें हम लगा सकते हैं। ये देखिए हम निकाल के इसको एक तरफ रख लेते हैं। हम बताएंगे ये बिल्कुल यहाँ से इस तरह से कटिंग करनी है और हम ये पेपर पर आपको समझा दें। पेपर पर देखिए कितना आसान है। आप वहाँ सर्किट में कुछ नहीं दिख रहा है तो यहाँ आपको कुछ दिखेगा। मैंने एक सर्किट ऊपर बनाया है। ये जो सर्किट है ऊपर वाला, इसमें एस एम पी एस का ब्रिज यूज किया है और एक कैपेसिटर यूज किया है। बाद में L E D strip, L E D panel को हमने इसके साथ जोड़ दिया है। अब यदि बिना एस एम पी एस के आप लगाएं तो आप ऐसे लगा सकते हैं। इसमें एक डायोड लगानी है कैपेसिटर के सीरीज में, पहले एक डायोड लगा दें, इसके बाद कैपेसिटर और एक रेजिस्टेंस लगा दें। हमारा एक बिजली का जो मेंस है वो कॉमन रहेगा। हम डायरेक्ट एलईडी स्ट्रिप पर सीधा कॉमन लगा सकते हैं। ये देखिए एक ये रेजिस्टेंस है और ये हमारा कैपेसिटर है 150 जे और ये 330 के की रेजिस्टेंस है।
और डायरेक्ट हम इसको यहाँ प्लस माइनस है ये, इस पे यहाँ प्लस माइनस है और ये हम एलईडी स्ट्रिप पर लगा सकते हैं और इसको डायरेक्ट हम इसको जला सकते हैं, जैसे मैंने आपको जला के ये दिखाई है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ मेरी वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। ये देखिए, ये ये हमारी S M P S power supply है ये, और ये हमारा ये इस तरह से कैपेसिटर है, मैंने सर्किट में भी दिखा दिया है। और ये वाली, ये हमारे चार कंपोनेंट हैं, एक ये ब्रिज आएगा बना बनाया, एक रेजिस्टेंस है और एक ये कैपेसिटर है। तो इस तरीके से मेरा बल्ब बनकर पूरा तैयार हो जाता है, मेरा LED Bulb बनकर तैयार हो जाता है। तो दोस्तों चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन की घंटी भी दबा दें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।